आई आज मतन सुखा बनाने का तरीका सीखते हैं पहले प्रेशक करमे गोश्ट डाल कर उसमें जिंजर गाले पेस्ट नमक और पानी डाल कर गला लें जब गोश्ट कल जाए पानी अच्छी तरह सुखा लीजिए फिर एक पेन में साबत मसाले डाल कर धीमी आँच में भून ले इन मसालों का पाउदर बना कर रखें तेल गरम करके उसमें हरी मिर्च प्यास डाल कर अच्छी तरह भून ले अब इसमें मसालों का पाउदर डाल कर अच्छी तरह मिक्स करें पका हुआ गोष्ट डाल कर अच्छी तरह फ्राइ करें बस मटन सूखा तयार है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर करना न भूले